गुड मॉर्निंग स्टुरेंट्स आज हम आपको इंग्लिश न्यूजबेपर कैसे रीड करना है वो सिखाएंगे देखिए यह 11 दिसंबर 2020 का न्यूजबेपर आपके सामने है ता ट्रिव्यून तो इसमें आपको यह फर्स्ट पेज आपको दिखाई दे रहा है तो एक तो जान रखें कि जब भी आप beginner है तो शुरुप में आप सुरू के खवरे होती है इनको पूदरे इनकी जो थोड़ी सी जो लैंग्वेज होती है तो इसके लिए आप जब शुरुवात करते हैं न्यूजबेबर पढ़ने की तो आप किशी लोकल खबर को पढ़िए छोटी खबरें पढ़िए कि देखिए आप थोड़ा सा आगे चलेंगे तो आपको छोटी खबरें मिले गया गया इसलिए आज हमारे सामने ये खबर है यह आपके सिकुल से सम्मंदित भी है यह देखिए आप यहां यह लिखा हुआ है कि क्लासिज फोर टैंथ एंड ट्वेलेट पूपिल्ज अब पूपिल्ज यहां क्या आपते हैं स्टूडेंट्स तू रिज्यूम प्रॉम दिसम्बर फॉर्टिंग अब यह जो आपको मिल यह इसको मिलते हैं एडिंग यह एडिंग होगी थोड़ी इस ही इंडिज की आप क्लासिज फोर टैंथ ट्वेल्ज दसमी और बार्मी के पूपिल्ज होते हैं वैसे तो सिश्य या सुड्रेंट्स उनके लिए रिज्यूम दुबारा सुरू करना प्रॉम दिसम्बर फॉर् वन पीम कि सुबह 10 बजे से लेकर दो पैर एक बजे तक और यहां एक सबत मिलेगा वो ट्रिब्यून न्यूज सर्विस यहनि जो न्यूज प्र है उसकी यह सर्विस है वो सिवा तो यह दे रहे हैं यहां उनकी सर्विस सिस्टम होता है यह तो अगे देखिए कि जैसे आप कि यहां लिखावा है कि चंडिगड दिशमबर 10 इन्हें खबर चंडिगड से आई है और 10 दिशमबर को आई है और 11 दिशमबर के पेपर में आपको देखने को मिलेगी क्योंकि 10 दिशमबर की रात को यह पेपर प्रेंट हुआ है ठीक है तो आप देखिए शुरू से हम कि वहीं आएंगे सारे बारा के बारा आपके अब आपको तोड़ा देखना कि यहां जो संटेंस है वो कभी लंबा हुए है आप इस शुरू के टेंस को पढ़िया यह देखिया कि यहां देखिए कि in view of the board examination the state education department has decided to resume classes 10th and 12th for 3 hours daily in both government and private school from December 14 अब यहां जाके यह first stop आया है तो इतना बड़ा वक्या हो जाता है तो बच्चे इसको समझने में बड़ी दिक्कत मैसूश करते हैं आई हम देखते हैं इस वक्त इस sentence को हम तोड़के देखेंगे तो देर देरे आपके समझ में आ जाए गाए यह देखिए दुबारा से कि यहां तक देखिए आप हले कि in view of the board examination अब in view of the इसको मतलब द्यान में रखते हुए या इस नजरिये को देखते हुए board examination कि जो board के paper होते हैं या board की प्रिक्षा होती है उनको द्यान में रखते हुए क्या क्या है कि the state education department अब यह subject है आपका state education department यनी रज्य का सिख्षा विवाग यह हो गया एक subject अब यह singular है तो यह हम as का परियोग करेंगे और decided नहीं लिया है अब has decided आ गया तो यह कौन सा टेंस हो गया present perfect तूर्जियूम अब किसने नहीं लिया है state education department इसने नहीं लिया है क्या नहीं लिया है to resume to resume की दुबारा शुरू करने के लिए classes किस के लिए 10th and 12th for three hours कितने time के लिए 3 गंटे के लिए कब daily हर रोज in both और दोनों में किसमे government and private schools यानी सरकारी और private दोनों स्कूलों में कब से from December 14th कि देखिया कब से December 14th अब December 14 से दोनों परकार के स्कूल जो है government and private उन में तीन गंटे के लिए classes सुरू की करने का निनी लिया है अब next वक के लिए कि the classes will run from 10 a.m. to 1 p.m. अब classes है वो चलेगी will future indefinitance है कि चलेगी from 10 a.m. to 1 p.m. सुबह 10 बज़े से लेकर तो पर एक बज़े था यह इसमें एत्रिक जान कर देदी है अब यह क्या कह रहा है कि meanwhile कि इसी दोरान the students of classes 9th and 11th कि जो student है ना ग्यार्मी और नॉमी और ग्यार्मी के will be allowed अब यह लेकर यहाँ यह पैसिवाइस हागी एक तो यह जान रखना बच्चों कि जब भी आप अकबार पढ़ते हैं ना तो अकबार में ज्यादा तर आपको पैसिवाइस के बाक्य मिलेंगे तो will be allowed to attend school कि यहाँ जो नॉमी और अब यहाँ सब्जेक्ट रेखिया पहले सब्जेक्ट क्या है कि स्टूडेंट यह सब्जेक्ट है और स्टूडेंट किसके नॉमी और ग्यारवी के और यहाँ अगी स्टूडेंट्स विल बी अलावड तो अटेंड स्कूल स्कूल में आने के लिए अलाव होंगे कब से प्रॉम दिसंबर 21st 21 दिसंबर से वह आने के लिए अलाव होंगे आगे देखिए कि इन एलेटर की एक लेटर इस्शूड इस्शू किया गया है यहनि बेजा गया है टू ओल डिस्टिक एजुकेशन ओफिसर्स सभी जिला शिक्षा अधिकारियों को प्रॉम दार डिरेक्टेट ओप स्कूल एजुकेशन जो विद्याले शिक्षे निदेशाले है उनके जो निदेशक है उनके दवारा सभी जिला शिक्षा अधिकारियों को एक लेटर इस्शू किया गया है बिजा गया है अब ये देखिए ये भी पैस्षिवाइस है कि ये उसमें जिक्र किया गया है वर्णन किया गया है क्या की अब ये देखिए द्यांशी पड़िया आपकी before coming for the classes कलास्वों में आने से पहले the students की जो विद्यारती है have to get a general medical check-up कि उन्हें एक समन्ने medical check-up करवाना होगा done करवाना होगा from any doctor जो किया गया हो किसी भी दोक्टर से और health center या किसी स्वास्थे जो केंदर होता है उससे करवाया हो health check-up और क्या करणा होगा किसके लिए करवाना होगा वो health check-up medical check-up for the covid symptoms कि covid जो आज कल जी महामारी फैली कोई इन covid-19 उसके लक्षणों के बारे में ये check-up होना चाहिए they have to get a letter देखोना है आपर students अब have to होता है भी कोई काम जब करना जरूरी हो तो have to लगाते हैं कि उन्हें get प्रापत करना होगा a letter लिखित में from the doctor कि doctor से वो letter लिखित में प्रापत करना होगा इन्हें बच्चों को specifying यानि जिसमें विशेष जी करोना चाहिए अब आउट देर medical condition उनकी किनकी students की medical condition उनकी जो स्वास्थे जो प्रिश्थिती है उनकी कैसी है उसके बारे में उनको special उनका जी करोना चाहिए the letter issued by the doctor की जो letter doctor दोबरा issue किया गया है अब यहाँ एक सबद आणा चाहिए which is issued by ठीक है इसली यह प्रैस्षिव बने जाती की the letter जो की doctor दोबरा issue किया गया है should not be नहीं होना चाहिए more than 74 hour old बैतर गंटे से ज़्यादा पुराणा नहीं होना चाहिए कब बैतर गंटे कब before entering the school school में entry से बैतर गंटे पहलेगा उस्से ज़्यादा पहले गनी होना चाहिए various primary health center और community health center की प्रात्मिक सवस्थे के अंदर और जो समुदाइक सवस्थे के अंदर है will attend अब यहां दखिए यह दोनों है ना यह आपके सब्जेक्ट हैं आपर primary health center और community health center यह दोनों क्या है सब्जेक्ट है और यहां आपकी यह helping वरब आईए फिर वरब की पहली फ़रम आईए will attend to the students for your cost यानि बिल्कुल मुफ्त में उनका check-up करेंगे next देखिए अब एक बात अबर बताएए ने कि the permission from parents कि जो माता पिता से जो permission है will also be required अब यह भी passive में है will be लग रहे है और third form है यह passive है कि जो permission है वो उसकी भी जरूरत होगी और permission किसकी? parents की माता पिता besides इसके अलावा daily monitoring of body temperature जो शरीर का जो तापमान है उसकी daily monitoring की जाएगी of both किसकी students and teachers बोथ यह दोनों किसकी student और teacher दोनों की will be carried out ली जाएगी मतलब उनकी body temperature लिया जाएगा in school school में and or if it is more than normal और यह दी यह normal से जाएगा यह दोनों की जाएगी they will be sent back फिर वापस बेज दी जाएगे रसे ताप अगर देखेंगे तो यह बहुत बड़ा एक sentence मन जाता देखिया कि यहाँ से कि बिसाइड़ आप देखेंगे तो इतना बड़ा एक वाक्य हो जाता है और शमने तबच्चे डर जाते हैं इसके इसके इंदी कैसे बनाई जाएगे लेकिन अगर आप इसको तोड़ तोड़ के आप पढ़ते हैं जाए अड़ा जाए वहार उख जाए जाकोंबा जाए वहार उख जाए तो आपको यह समझ में आजाएगा इतनी कोई मुश्कील वाली बात नहीं है आगे देखिया कि एक और बात कहिए कि the schools have to have to अगे ना जो काम करना होता है कि school लों को करना होगा upload upload करना होगा data यह data नहीं होता यह सब्द होता है data about body temperature on an app body temperature के बारे में एक app प्रवाइड की गई है by the education department education department की दवारा तो thank you, okay अरो जमें इस तरह एक पढ़ेंगे नया